Hello my dear students, welcome to my channel alpha knowledge box. इस वीडियो में आज हम Class 6 English Poorvi के chapter first a bottle of dew के NCERT Question Answer को करने वाले हैं। अगर अभी तक आपने A Bottle of Dew के एक्सप्लेनेशन के वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर चैनल के प्लेलिस्ट Class 6 English Poorvi से आप इस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए Question Answer स्टार्ट करते हैं। Let us think and reflect. चलिए सोचें और विचार करें। पहला क्वेश्चन है, read the following lines and answer the question that follow. नीचे दी गई लाइंस को रीड करिए, पढ़िए और इसमें पूछे गए क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। चलिए इसे रीड करते हैं। He spent all his time to learn about the magic potion. People cheated him often, promising to tell him about it, but he did not give up. His wife Madhumati was tired of this and also worried because she saw how much money Ramnath was spending. She was sure that soon they would be without money. उसने अपना सारा समय जादुई औषधि के बारे में जानने में लगा दिया। लोग उसे प्रॉमिस करते थे ये बताने के लिए, लेकिन चीट करते थे, धोखा देते थे, लेकिन उसने हार नहीं मानी। उसकी पत्नी मधुमती थक गई थी और चिंतित थी क्योंकि वो देख रही थी रामनाथ कितना पैसा खर्च कर रहा है। उसे विश्वास था कि जल्द ही उसके पास एक भी पैसे नहीं होंगे। पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, complete the sentence with a suitable reason. यहाँ पर जो भी सेंटेंस दिया हुआ है उसे सुटेबल उचित रीजन से पूरा करिए। Ramnath did not give up because, Ramnath ने हार नहीं मानी क्योंकि उसे विश्वास था कि कोई जादुई औषधि होती है और वो अपने प्लान में सफल होगा। आप लिखेंगे he believed that such a magic potion existed, he hoped that he would succeed in his plan. Second question है, read the column which shows what happened and write the correct outcome in the next column. उस कॉलम को पढ़ें जिसमें लिखा हुआ है what happened, अर्थात इस कॉलम को पढ़ें और यहाँ पर करेक्ट आउटकम लिखें। What happened में पहला लिखा हुआ है people promise to tell Ramnath about the magic potion. जादुई औषध के बारे में बताने के लिए लोगों ने रामनाथ से वादा किया। और दूसरा लिखा हुआ है Ramnath was spending a lot of money. Ramnath बहुत अधिक पैसे खर्च कर रहा था। पहले का आउटकम हो जाएगा but nothing happened, they only cheated him. लोग मैजिक पोशन के बारे में बताने का वादा कर रहे थे लेकिन कुछ भी नहीं हुआ, केवल उन लोगों ने चीट किया, ठगा। इसका करेक्ट आउटकम हो जाएगा but nothing happened as he thought it would happen.
जब रामनाथ बहुत अधिक पैसे खर्च कर रहा था तो वो सोच रहा था कि ऐसा हो जाएगा, अर्थात मैजिक पोशन मिल जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। क्वेश्चन नंबर थ्री है, write whether the following sentences are true और फॉल्स। नीचे दिए गए सेंटेंसेस ट्रू हैं या फिर फॉल्स हैं। पहला सेंटेंस है, Madhumati was troubled about what her husband did. Madhumati अपने पति की हरकतों से परेशान थी। ये ट्रू स्टेटमेंट है। सेकेंड स्टेटमेंट है, Ramnath was very happy digging his field. Ramnath अपने खेतों को खोद करके बहुत खुश था। ये फॉल्स स्टेटमेंट है क्योंकि वो मेहनत नहीं करना चाहता था। तीसरा स्टेटमेंट है, the sage wanted to show the right path to Ramnath. साधु रामनाथ को सही रास्ता दिखाना चाहता था। ये भी ट्रू स्टेटमेंट है। जिस तरह से ए नंबर पर कुछ लाइंस दी हुई थी उन्हें पढ़ना था और उसमें पूछे गए क्वेश्चंस के आंसर देना था। इसी तरह से बी में भी कुछ लाइंस दी हुई हैं, इन्हें पढ़ना है और पूछे गए क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। Carefully he took the bottle to the sage. The sage smiled and muttered something over the water. Then he returned the bottle and said, try it out. Ramnath sprinkled a few drops on a copper vessels and waited for it to turn to gold. To his surprise, nothing happened. Ramnath ने बड़ी सावधानी से बॉटल को सेज को दे दिया, साधु को दे दिया। साधु मुस्कुराए और पानी के ऊपर कुछ बुदबुदाए। उसके बाद बॉटल को उसने रामनाथ को वापस कर दिया और बोला, इसे आजमाओ। रामनाथ ने कुछ बूंदें कापर के बर्तन पर छिड़क दी और इंतज़ार करने लगा कि तांबे का बर्तन सोने में बदल जाएगा, लेकिन उसे बहुत आश्चर्य हुआ जब ऐसा कुछ नहीं हुआ। पहला क्वेश्चन है, choose the option that list the event given below in the correct order. इस मैटर के अनुसार नीचे कुछ इवेंट्स दिए हुए हैं जिन्हें आपको सीक्वेंस में लगाना है, एक ऑर्डर में लगाना है। पहला है द सेज स्माइल्ड। सेकंड है Ramnath gave the bottle to the sage. तीसरा है Ramnath dropped a few drop of water on a copper vessel. D है he said something is a low voice over the water. और लास्ट है Ramnath waited to see if the magic worked. सबसे पहले रामनाथ ने सेज को बॉटल दी थी, इसलिए पहला ये होगा। फिर साधु मुस्कुराए थे, इसलिए दूसरा ये होगा। फिर साधु ने धीरे से बॉटल पर वाटर पर कुछ बोला था, इसलिए तीसरा ये होगा। इसके बाद चौथा ये होगा, Ramnath dropped a few drop of water on a copper vessel. और अंत में होगा Ramnath waited to see if the magic worked. इस तरह से करेक्ट सीक्वेंस हो जाएगा two B A D C E.
सेकेंड क्वेश्चन है, fill in the blanks with the correct word from the line given below. इस लाइन में यहाँ पर करेक्ट वर्ड फिल करना है। पौधा सूख गया है ये देखकर माली ने यहाँ पर हो जाएगा sprinkled some water on it, कुछ पानी छिड़का। क्वेश्चन नंबर थ्री है, how might Ramnath have felt when nothing happened to the copper vessel. जब तांबे के बर्तन को कुछ नहीं हुआ तो रामनाथ को कैसा महसूस हुआ? जब तांबे के बर्तन को कुछ नहीं हुआ तो रामनाथ को बहुत आश्चर्य हुआ, बहुत गुस्सा आया और उसने अपने आप को ठगा हुआ महसूस किया। आंसर हो जाएगा when nothing happened to the copper vessels Ramnath must have felt surprised, angry and cheated. दूसरा क्वेश्चन है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, what did the sage ask Ramnath to do to make the magic potion. जादुई औषधि बनाने के लिए साधु ने रामनाथ से क्या करने को कहा? साधु ने कहा कि केले के पेड़ लगाओ और पाँच लीटर ओस इकट्ठा करो जिससे मैजिक पोशन बन जाएगा। आंसर आप इस प्रकार लिखेंगे, the sage told him to plant bananas and collect five litre of dew. He would then make the magic potion. B question है, why did the sage ask Ramnath to do everything himself. क्योंकि साधु रामनाथ को लाइफ का इम्पोर्टेंट लेसन सिखाना चाहता था और परिश्रम करना भी सिखाना चाहता था। आंसर हो जाएगा, the sage did so to slowly give Ramnath an important lesson of life. This he did to lead him to an awakening. It was to teach him about working hard. C question है, how could Ramnath have a big banana plantation after six year. छः साल बाद रामनाथ के पास बड़ा बनाना का बागान कैसे हो गया? क्योंकि उसने कड़ी मेहनत की और छः साल तक लगातार बनाना के प्लांट लगाए। आंसर हो जाएगा, Ramnath continued planting bananas regularly for six years. Naturally it could grow as a big plantation. D question है, how did the sage make Ramnath believe that there is no magic potion. ऋषि या साधु ने रामनाथ को कैसे विश्वास दिलाया कि कोई भी जादुई औषधि नहीं है? अगर ऋषि या साधु डायरेक्ट बता देता कि ऐसी कोई भी औषधि नहीं है तो रामनाथ विश्वास नहीं करता, इसलिए उसने एक प्लान बनाया और उसे लाइफ का इम्पोर्टेंट लेसन सिखाया। आंसर हो जाएगा, the sage assured Ramnath that there was no such magic potion. If he had told Ramnath this earlier, he would not have been taught this important lesson of life. अगला क्वेश्चन है, fill in the before and after table about Ramnath. Ramnath के बारे में यहाँ पर टेबल में बिफोर और आफ्टर लिखा हुआ है। पहले में लिखा हुआ है what he did before meeting the sage और यहाँ पर लिखा हुआ है what he did after meeting the sage.
साधु से, ऋषि से मिलने से पहले रामनाथ ने क्या किया और साधु से मिलने के बाद रामनाथ ने क्या किया। यहाँ पर बिफोर के लिए दो पॉइंट लिखना है और आफ्टर के लिए भी दो पॉइंट लिखना है। पहला पॉइंट आप लिख सकते हैं, Ramnath continued thinking about the magic potion. Ramnath लगातार मैजिक पोशन के बारे में, जादुई औषधि के बारे में सोचता रहा और साधु से मिलने के बाद he told the sage about the magic potion. जब वो साधु से मिला तो उसने मैजिक पोशन के बारे में साधु को बताया। और सेकेंड पॉइंट आप लिख सकते हैं, he spent a lot of time and money to know about the magic potion. साधु से मिलने से पहले उसने बहुत अधिक पैसा और टाइम मैजिक पोशन को जानने में लगाया। और आफ्टर में आप लिखेंगे, he put the plan of the sage in planting more and more. साधु से मिलने के बाद उन्होंने साधु के प्लान के अनुसार अधिक से अधिक पौधे लगाए। अगली हेडिंग है let us learn. पहला क्वेश्चन है read the following words from the story. यहाँ पर ये स्टोरी दी गई है, इसके यहाँ पर कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं, इन्हें रीड करना है। Use the words correctly to complete the paragraph given below. There are two extra word in the box that you do not need. In words को आपको पढ़ना है और नीचे जो ब्लैंक स्पेस दिए गए हैं पैराग्राफ में, यहाँ पर इन्हें फिल करके इसे कंप्लीट करना है। यहाँ पर दो एक्स्ट्रा वर्ड्स हैं। पहला वर्ड है प्रॉमिस्ड, वादा करना। दूसरा स्पेंडिंग, खर्च। तीसरा चीटेड, धोखा देना। लक, भाग्य। रिमेंबर मतलब याद रखना। ह्यूज मतलब बहुत बड़ा। डिफ़िकल्ट मतलब कठिन। और मार्केट मतलब बाजार। चलिए इन वर्ड्स को फिल करते हैं। पहले ब्लैंक पर ह्यूज आएगा, दूसरे पर लक आएगा, तीसरे पर डिफ़िकल्ट, चौथे पर प्रॉमिस्ड, पांचवें पर और छठे पर रिमेंबर। स्पेंडिंग और मार्केट वर्ड का यूज़ यहाँ पर नहीं होगा। चलिए पैराग्राफ को रीड करते हैं। There was a farmer who had a huge coconut plantation. एक किसान था जिसके पास बहुत बड़ा नारियल का बागान था। He worked hard and did not depend on luck. वो बहुत ज़्यादा मेहनत करता था और भाग्य पर निर्भर नहीं था। Every day was difficult but he did not give up. हर दिन बहुत मुश्किल था लेकिन उसने हार नहीं मानी। One day a man bought a bag of coconut from him and promise to pay him the money the next day. एक दिन एक इंसान ने उससे एक बैग फुल कोकोनट नारियल खरीदा और वादा किया कि अगले दिन वो पैसे दे देगा। Days passed and the man did not pay him anything. दिन गुजरते गए लेकिन उस इंसान ने कुछ नहीं दिया। The farmer felt cheated. Farmer को लगा कि उस इंसान ने उसे चीट किया है, धोखा दिया है। About two months later he met the same man and asked him about his money. लगभग दो महीने के बाद किसान उस इंसान से मिला और उसने अपने पैसे के बारे में पूछा। The man said, oh I had forgotten. उस इंसान ने कहा, अरे मैं भूल गया। Now I remember buying coconut from you and he paid the money. उसने कहा, अब मुझे याद आया, मैंने तुमसे नारियल ख़रीदा था और उसने पैसे चुका दिए। एक्सरसाइज काफ़ी लंबी है, इसलिए let us learn के सेकंड क्वेश्चन से बाकी के एक्सरसाइज को पार्ट नंबर थ्री में डिस्कस करेंगे। This is the end of video. Thanks for watching.